बच्चों, आज हम एनसीईआरटी की बुक क्लास नाइन्थ जान पहचान का सबक नंबर सत्रह पढ़ेंगे। तो आइए आज हम सबक नंबर सत्रह पढ़ते हैं। बच्चों, आपका सबक नंबर सत्रह जो है, वो है कबीर के दोहे। तो पहले हम कबीर के दोहे पढ़ने से पहले हम कबीर के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि कबीर का जन्म जो है वो चौदह सौ छप्पन में हुआ। कबीर की पैदाइश उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गाँव मगहर में हुई। वो एक मुसलमान बुनकर के घर में पले बढ़े। पढ़ना लिखना नहीं सीख सके, लेकिन बेहद समझदार आदमी थे। वो स्वामी रामानंद और सूफी शेख तकी से बहुत अकीदत रखते थे। कबीर इंसानियत और भलाई के शायर थे। वो सारे इंसानों को खुदा का कुनबा समझते थे। मज़हबों की एकता में यकीन रखते थे और सारी दुनिया के लिए खैर की दुआ मांगते थे। ज़ात पात की तफरीक, गलत रस्म रिवाज और तोहम परस्ती से मुखालिफ मुखालिफ थे। और इनकी जो बेटा शायरी थी, उसका जो मजमुआ था, उसका नाम बीजक है, जिसके तीन हिस्से रमनी, सुबत और साखी नामों से मशहूर हैं। इनकी शायरी अवधी, भोजपुरी, ब्रज और खड़ी बोली से मिली जुली आम फहम ज़बान में है। उनकी बात दिल से निकलती और दिलों पर असर करती है। यानी कि कबीर की जो शायरी थी और जो उनका शायरी का अंदाज़ था, वो इतना अच्छा था कि उन, ऐसा लगता था कि वो हर बात दिल से कह रहे हैं और दिल से कहते थे और लोगों के दिलों पर उसका असर होता था। उनका कलाम उर्दू और हिंदी दोनों ज़बानों में मकबूल है। उनके कई दोहे ज़रबुल मिसल की हैसियत इख्तियार कर चुके हैं। कबीर ने काफ़ी लंबी उम्र पाई, यानी कि कबीर की जो उम्र थी वो भी काफ़ी लंबी थी। तो बेटा ये आपने कबीर के बारे में पढ़ा। अब हम इनके दोहे के बारे में पढ़ते हैं। ये हैं कबीर के दोहे। इनका जो पहला दोहा है वो है।